Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, उत्तराखंड समूह ग मॉडल पेपर भाग 18 है आज, और इसमें भी आपको मिलेंगे लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो देखिए, अटैम्प्ट कीजिए, बहुत दिन बाद ये क्वेश्चन पेपर लाया हूँ मैं आपके लिए, और इसको एक फाइनल अटैम्प्ट मान लीजिए आप पेपर से पहले, ठीक है। तो सेम पैटर्न पे बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है इसमें, तो अच्छे से देखिए, अपना स्कोर कमेंट कीजिए, कितना आप स्कोर कर रहे हैं उसी पॉइंट ऑफ व्यू से इसको सॉल्व कीजिए। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने, सर्वप्रथम मूल अधिकारों को संवैधानिक दर्जा देने वाला देश कौन था? ठीक है, तो कौन सा देश था विश्व का जिसने सबसे पहले मूल अधिकारों को संवैधानिक दर्जा दिया था? तो ये था दोस्तों अमेरिका। ऑप्शन है इसका सही आंसर है यूएसए। ठीक है, तो यूएसए था ये। नेक्स्ट देखिए, भारतीय वन सर्वेक्षण की स्थापना कब की गई थी? ठीक है, तो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग, इसकी स्थापना बताना आपने किस वर्ष हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन एटी वन, उन्नीस सौ इक्यासी। ठीक है, ऑप्शन डी इसमें सही आंसर है नाइनटीन एटी वन। देखिए, वनों से संबंधित जितने भी क्वेश्चन है ना, उनको पढ़ के जाइएगा आप। अगला देखिए, विंध्याचल, सतपुड़ा, नीलगिरी, पारसनाथ तथा राजमहल की पहाड़ियाँ किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है? तो बताइए, जो पर्वत हैं दोस्तों, ये पहाड़ियाँ हैं किस प्रकार के पर्वत के अंतर्गत रखी जाती हैं? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ये अवशिष्ट पर्वतों के उदाहरण है। ठीक है, विंध्याचल, सतपुड़ा, नीलगिरी, पारसनाथ और राजमहल की पहाड़ियाँ बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, जैसा कि मैं आपको बोल रहा हूँ, वनों से संबंधित जितने भी आंकड़े हैं उनको याद करके जाइएगा एग्जाम से पहले। ठीक है, अभी कल का दिन बचा हुआ है। जीएसटी भारत में कब से लागू हुआ था? तो गुड्स एंड सर्विस टैक्स बताना है आपने किस वर्ष से इसको लागू किया था केंद्र सरकार ने। And the right answer is option B 2017। तो 1 जुलाई 2017 से संपूर्ण देश में एक देश एक कर, यानी कि वन नेशन वन टैक्स वाला ये जीएसटी लागू हुआ। ठीक है, गुड्स एंड सर्विस टैक्स इसको बोला जाता है। 1 जुलाई 2017, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, ध्यान रखेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आईएसओ 22000 मानक प्रमाण क्या दर्शाता है? ठीक है, तो जो आईएसओ है डबल टू ट्रिपल जीरो मानक प्रमाणन है, ये किसकी गुणवत्ता को दर्शाता है सिंपली, मतलब किसके लिए बना है स्पेशली? ठीक है, तो आईएसओ 22000 इसका संबंध है दोस्तों खाद्य सुरक्षा से। ठीक है, तो देखिए, आप जब भी कुछ खाद्य सामान लाते हैं वहाँ पे आपने बहुत से खाद्य सामग्रियों में ये देखा होगा आईएसओ इतना, आईएसओ कोडिंग। ठीक है, और जैसे आप इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट लाते हैं तो उसमें आईएसआई प्रमाणित देखा होगा आपने। ठीक है, आईएसआई का प्रमाणित हेलमेट बोलते हैं तो आईएसआई प्रमाणित हेलमेट पहन लीजिए। ठीक है, ये मानकों पर आधारित होते हैं सभी प्रोडक्ट्स। तो एक गाइडलाइन इनके लिए बनाई गई है दोस्तों, जिसको पार करना ज़रूरी होता है। उसी उसी क्रम में मैं बोलूँ तो आईएसओ जो 22000 है खाद्य सुरक्षा सुरक्षा से संबंधित है, यानी कि जो प्रोडक्ट हमारे लिए बन रहा है वो कितना सेफ है हमारे लिए। ठीक है, तो तब मिलता है। अगला देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्म कब हुआ था? तो वर्तमान जो प्रधानमंत्री हैं देश के नरेंद्र मोदी, इनका जन्म वर्ष बताना है आपने कब हुआ था।
तो इनका जन्म हुआ था 18 सितंबर 1950, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आज़ादी के बाद पैदा होने वाले पहले प्रधानमंत्री हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनका जन्म भारत की आज़ादी के पश्चात हुआ, 18 सितंबर 1950। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए हॉकी का जादूगर आपने सुना होगा मेजर ध्यानचंद, उनकी स्मृति पे 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। विधानसभा में निर्वाचित होने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो मिनिमम एज बताना है विधानसभा, यानी कि एमएलए की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। तो एमएलए बनने के लिए न्यूनतम एज कितनी है? तो ये है दोस्तों 25 साल, ठीक है। अगर यहीं पे मैं बोलता एमएलसी बनने के लिए कितनी है, विधान परिषद का सदस्य, तो ये फिर 30 वर्ष हो जाती है, ठीक है। राज्यपाल और राष्ट्रपति बनने के लिए 35 वर्ष होनी चाहिए कम से कम, ओके। भारत में प्रथम प्रशासनिक आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो निम्न में से भारत में जो पहला प्रशासनिक आयोग बना इसका अध्यक्ष बताना आपने। And the right answer is option A Morarji Desai, ठीक है, मोरारजी देसाई थे। उत्तराखंड के वर्तमान वन मंत्री कौन है? तो वनों से संबंधित देखिए वन रक्षक का पेपर है, तो थोड़े बहुत जो फैक्ट है उनको याद करिएगा आप। जो पिछली रिपोर्ट थी वनों की और जो अभी की रिपोर्ट थी वो भी मैंने वीडियो आपको दे दिया था। इसके साथ साथ अन्य महत्वपूर्ण कुछ तथ्य जैसे कि वनों से संबंधित आंदोलन है, इनको आप अच्छे से वहाँ पे पढ़ के जाइएगा ताकि एक भी क्वेश्चन गलत ना होने पाए। तो वर्तमान समय में उत्तराखंड के वन मंत्री हैं दोस्तों हरक सिंह रावत, ठीक है, डॉक्टर हरक सिंह रावत, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। अगला देखिए पीएम नरेंद्र मोदी फिल्म का निर्देशक कौन है? तो देखिए लास्ट ईयर आई थी ये मूवी, बहुत ज़्यादा चर्चित तो नहीं हुई लेकिन बेस्ड ऑन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जीवन पर, ठीक है, पीएम नरेंद्र मोदी। और इस मूवी को डायरेक्ट करने वाले जो व्यक्ति हैं वो है उमंग कुमार, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, उमंग कुमार। अगला क्वेश्चन है देखिए राष्ट्रीय पेंशन योजना कब शुरू हुई थी? तो राष्ट्रीय पेंशन योजना की शुरुआत बतानी है, तो ये शुरू हुई थी दोस्तों ऑप्शन सी 2009 में, ठीक है, 2009 में हुई थी राष्ट्रीय पेंशन योजना शुरू। अगला देखिए माउंट डेनाली किस देश में स्थित पर उच्च पर्वत शिखर है, ठीक है, मतलब सर्वोच्च पर्वत शिखर है और किस देश में स्थित है? तो दोस्तों ये अमेरिका में है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो अमेरिका में है माउंट डेनाली, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अच्छे से याद रखें। अगला देखिए कुमाऊं में शिक्षा विभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए अभी जिन लोगों ने फॉलो किया, मेरा एक कोर्स आया था ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल, तो वो लोग आसानी से इसका आंसर दे देंगे क्योंकि वहाँ पे मैंने आपको बताया था साफ साफ कि कुमाऊं में शिक्षा विभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी और किसके द्वारा हुई थी, ठीक है। तो ये हुई थी दोस्तों अठारह सौ चौवन में, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। और अठारह सौ चौवन में अगर मैं बात करूँ तत्कालीन कुमाऊं कमिश्नर कौन था, तो ये था बैटन, ठीक है, कौन था? बैटन था। और इसी के, इसी ने क्या किया, अल्मोड़ा से जो कुमाऊं कमिश्नरी थी उसको नैनीताल भी स्थानांतरित किया था नेक्स्ट ईयर, ठीक है। और सबसे पहले शिक्षा विभाग बना था अठारह सौ चौवन में। और कुमाऊं प्रभाग से सबसे पहले शिक्षा इंस्पेक्टर बनने वाले व्यक्ति कौन थे? बुद्धि बल्लभ पंत थे, ये भी मैंने आपको बताया था, बुद्धि बल्लभ पंत शिक्षा इंस्पेक्टर। एग्जाम वॉरियर्स किसकी पुस्तक है? तो एग्जाम वॉरियर्स नामक जो पुस्तक लिखी है किसने लिखी है? तो ये दोस्तों नरेंद्र मोदी की है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है।
नीलम व हिमसागर किसकी प्रजातियां हैं? तो नीलम और हिमसागर किसकी किस्म है दिए गए विकल्पों में? तो हिमसागर नीलम चर्चा में रहती है हमेशा, ये आम की प्रजातियां, ऑप्शन इसका सही आंसर है मैंगो। घूमर नृत्य किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो घूमर जो नृत्य है दोस्तों किस राज्य में किया जाता है? ठीक है, तो घूमर नृत्य बहुत फेमस है राजस्थान में, ऑप्शन बी सही आंसर है, ऑप्शन बी राजस्थान। लड़ाकू विमान तेजस में उड़ान भरने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो बहुत चर्चा में रही थी ये खिलाड़ी, ठीक है, इन्होंने तेजस में उड़ान भरी थी और इसके साथ साथ इन्होंने एक और कीर्तिमान रचा था दोस्तों 2019 में मैं बात करूं, इनका नाम है पीवी सिंधु, ठीक है, इन्होंने वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप भी जीती थी, ठीक है, पीवी सिंधु ने, और ये तेजस में उड़ान भरने वाली पहली महिला खिलाड़ी बनी, ठीक है। और वहीं बात करूँ मैं 2019 जो राष्ट्रीय चैंपियनशिप हुई थी, राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप, उसकी विजेता है साइना नेहवाल, ठीक है, राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2019 साइना नेहवाल, जबकि जो हमारी वर्ल्ड चैंपियनशिप होती है बैडमिंटन की, उसकी विजेता पीवी सिंधु। मिराज लड़ाकू विमान किस देश का है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो मिराज लड़ाकू विमान जो है दोस्तों ये बेसिकली किस देश का है? तो इसको डेवलप किया है फ्रांस ने, ठीक है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, फ्रांस का है ये ऑप्शन। भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए एल आई सी का यहाँ पे पूछा जा रहा है हेडक्वार्टर, ठीक है। चलिए मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे एल आई सी की स्थापना कब हुई थी। जितने भी क्वेश्चन पूछूंगा सबके कमेंट कीजिएगा पक्का, ठीक है। तो भारतीय जीवन बीमा निगम का मुख्यालय है दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, ठीक है, मुंबई में स्थित है ये ऑप्शन ए, मुंबई। अगला देखिए dot base, dot doc and dot H T M किसके उदाहरण है, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है कंप्यूटर से रिलेटेड। तो ये दोस्तों सभी एक्सटेंशन है, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा जो भी हम फाइल बनाते हैं, जो भी एप्लीकेशन होती है या जो भी जो भी फाइलें होती है संदर्भित, उनके आगे एक एक्सटेंशन होता है। जैसे प्रेजेंटेशन बनाएंगे तो डॉट पी पी टी होता है, डॉक्यूमेंट बनाएंगे तो डॉक डॉट डॉक होता है, पी डी एफ बनाऊंगा तो डॉट पी डी एफ होता है, ठीक है। तो आगे जितने भी जिस फॉर्मेट में हम क्रिएट करते हैं वही एक्सटेंशन कहलाते हैं। माइक्रो कंप्यूटर की शुरुआत किस पीढ़ी में हुई थी? तो माइक्रो कंप्यूटर जो बने दोस्तों ये किस पीढ़ी में माने जाते हैं, ठीक है। तो ये फोर्थ जनरेशन में आए, ऑप्शन डी सही आंसर है, चतुर्थ पीढ़ी में, फोर्थ जनरेशन, ठीक है। और अभी चलिए फिफ्थ जनरेशन, ध्यान रखिएगा। अगला देखिए एम एस वर्ड में रिप्लेस एंड गो टू के लिए शॉर्टकट की कौन सी होती है? तो अगर आपने एम एस वर्ड में काम किया है तो इसका आंसर आप आसानी से दे पाएंगे। तो उसमें रिप्लेस करना हो या गो टू, इसके लिए हम कौन सी शॉर्टकट की यूज़ करते हैं दोस्तों? तो ये होती है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी एफ फाइव, ठीक है। कौन सी की होती है? एफ फाइव, ठीक है। फंक्शन कीज होती है ना ये सभी। अगला देखिए इनमें से स्टोरेज डिवाइस नहीं है, तो कौन सी इनमें से स्टोरेज डिवाइस नहीं है? तो नहीं बताना आपने गलत कौन सा है, तो ये हो जाएगा दोस्तों। ऐसे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, नहीं है, सही है, नहीं है, बहुत कन्फ्यूजन हो जाता है कभी कभी, ध्यान से नहीं देखेंगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। स्टोरेज डिवाइस कौन सी नहीं है, तो प्रिंटर नहीं होगा, इसमें साफ पता चल रहा है, ठीक है। प्रिंटर कोई स्टोरेज डिवाइस थोड़ी ना है, ठीक है। C D, D V D, floppy disk, ये सभी स्टोरेज डिवाइस हैं।
किस भारतीय ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों का खर्चा उठाया था? देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। गोलमेज सम्मेलन हुए थे 1930 में, 31 में और 32 में, लंदन में आयोजित हुए थे तीनों गोलमेज सम्मेलन, ठीक है। अब यहाँ से लोग जा रहे होंगे लंदन के लिए, उसमें शिप से जाते होंगे लोग ज़्यादातर, तो उस, उन, उनका जो रहने खाने का प्रबंध है वो पैसा किसने लगाया, किसने निर्वाह किया था, ठीक है। तो उस समय के बहुत धनाढ्य व्यक्ति थे मदन मोहन मालवीय, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, मदन मोहन मालवीय जी ने किया था ये। भारत का सबसे बड़ा द्वीप है, तो दिए गए ऑप्शंस में से आपने बताना है भारत का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। तो ये दोस्तों जो मिडिल अंडमान है, ठीक है, यानी कि मध्य अंडमान, ऑप्शन सी सही आंसर है, मध्य अंडमान। आईपीएल 2019 की विजेता टीम कौन है? तो देखिए आईपीएल 2019, आईपीएल की मैं जानता हूँ कि यहाँ पे बहुत से चैनल पे जुड़े लोग होंगे जो क्रिकेट के शौकीन होंगे, ठीक है। तो आईपीएल 2019 विजेता टीम रही मुंबई इंडियंस, ऑप्शन बी सही आंसर है, ठीक है। और आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 विजेता टीम कौन रही? इंग्लैंड, ठीक है। ऐसे फैक्टों को आप याद रखें। और इसके अलावा देखिए अभी जो 2020 में 2020 वर्ल्ड कप होने वाला कहाँ पे होगा? वो ऑस्ट्रेलिया में आयोजित होगा, ठीक है। वेन्यू भी पूछ लेता है कई बार यूके ट्रिपल एस कि आगामी एशियन खेल कहाँ होंगे, आगामी तो ओलंपिक कहाँ होंगे, 2020 के ओलंपिक टोक्यो में होने हैं, 2024 के अभी पेरिस में होंगे, 2028 के लॉस एंजलिस में होंगे। तो आपको जो आगामी जो हमारा पूरा कैलेंडर आता है ना इन टूर्नामेंट्स का, उनको भी याद रखना होगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। तो आईपीएल 2019 जीता मुंबई इंडियंस ने, अब 2020 में होगा। आपात उपबंध का प्रावधान किस भाग में है? तो संविधान के किस भाग में आपात उपबंध का प्रावधान है दोस्तों? अच्छा क्वेश्चन है। तो ये भाग 18 में है, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका आंसर, भाग 18 में, ठीक है। आपात उपबंध हमने किस देश के संविधान से लिए हैं, ये भी क्वेश्चन बनता है कई बार। तो आपात उपबंध हमने जर्मनी का संविधान है, वाइमर संविधान, ठीक है, तो जर्मनी से लिए हैं हमने, आपातकाल के उपबंध होते हैं जो। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए लघु उद्योग विकास बैंक, इसकी स्थापना हुई थी 1990 में, ऑप्शन डी सही आंसर है, 90 में, ठीक है, 1990। चाइनामैन शब्द का संबंध किस खेल से है? तो देखिए खेलों से संबंधित भी एक फैक्ट कई बार पूछ लिए जाते हैं, कभी-कभी खेल से चर्चित व्यक्ति को पूछा जाता है और कभी-कभी खेलों से संबंधित टर्म पूछ ली जाती है, ठीक है। तो चाइनामैन जो टर्म है दोस्तों ये जुड़ी है क्रिकेट के साथ, स्पेशली क्रिकेट में बॉलिंग, स्पिन बॉलिंग में ये यूज होता है दोस्तों, ठीक है, बॉलिंग के लिए यूज होता है चाइनामैन। जैसे बात करूँ मैं भारत का, तो भारत का अभी एक बॉलर है जो चाइनामैन बॉलर है, कुलदीप यादव, ठीक है, कुलदीप यादव। काली कुमाऊं क्षेत्र में पहला भू बंदोबस्त किसने किया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए काली कुमाऊं क्षेत्र यानी कि वर्तमान चंपावत की बात हो रही है, यहाँ पे पहला भू बंदोबस्त करने वाले जो शासक थे वो चंद शासक थे, ऑप्शन ही सही आंसर हो जाएगा। और काली कुमाऊं क्षेत्र में जो पहला भू बंदोबस्त किया वो चंद शासक कौन था? रतन चंद, ठीक है। मैं बता चुका हूँ कई बार उत्तराखंड जीके वन लाइनर में, जीके टेस्ट में, तो रतन चंद ने किया था। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा चंदों ने, चंद शासकों ने। कौन सा स्थल देहरादून में स्थित नहीं है? तो इनमें से कौन सा प्लेस है जो देहरादून में नहीं है?
ठीक है, तो देखिए सिद्ध आप याद रख लें, देहरादून में चार सिद्ध हैं, उनको लास्ट टाइम एक क्वेश्चन बना था आई थिंक किसी एग्जाम में। और यहाँ पे देखा जाए तो मांडू सिद्ध, सहस्त्रधारा, क्लेमेंट टाउन, ये सभी देहरादून में हैं दोस्तों। तो यहाँ पे उपयुक्त में से कोई नहीं हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी, ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं, नहीं है पूछ रहा है ना, तो ये भी है, ये भी है, ये भी है देहरादून में, तो उपयुक्त में से कोई नहीं होगा इसका आंसर, ठीक है, ऑप्शन डी, सभी तो देहरादून में है ये। अगला देखिए, हमराही जमीन आसमान नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? ठीक है, तो हमराही जमीन आसमान, तो ये पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये पुस्तक लिखी थी दोस्तों ऑप्शन है मनोहर श्याम जोशी। देखिए मनोहर श्याम जोशी बहुत चर्चित पर्सन है, इनके देखिए बहुत से दूरदर्शन का जो धारावाहिक था हम लोग था, मुंगेरी लाल के हसीन सपने थे, उसके साथ साथ इनके बहुत से कथा संग्रह हैं और अन्य महत्वपूर्ण गद्य रचनाएं हैं जो आपको याद करनी होगी एग्जाम के लिए, ठीक है। तो आप एक बार देख लीजिएगा इस, इन कवि को एग्जाम से पहले। इलाचंद्र जोशी, शैलेश मटियानी, मंगलेश डबराल, मनोहर श्याम जोशी, ये कुछ महत्वपूर्ण नाम हैं जिनसे क्वेश्चन बनने की हमेशा संभावना रहती है, तो रिवीजन पर्पज से एक बार जरूर देख ले दोस्तों। दरवाजे पर कौन खड़ा है वाक्य में प्रयुक्त सर्वनाम कौन सा है? तो दरवाजे पर कौन खड़ा है, ठीक है, तो इसमें कौन सा सर्वनाम है सेंटेंस में? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी होगा इसमें, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो दरवाजे पर कौन खड़ा है यानी कि कौन, कैसा शब्द आ रहा है, प्रश्नवाचक, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम, ठीक है, निश्चयवाचक, संकेतवाचक, पुरुषवाचक नहीं होगा इसमें, कौन आ रहा है ना यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे प्रश्नवाचक हो जाएगा। तुम यह काम मत करो वाक्य कैसा है, ठीक है, तो अगर आप बोलते हैं किसी को तुम यह काम मत करो, ठीक है, तो ये वाक्य कैसा है दोस्तों, ये एक नकारात्मक वाक्य है, ठीक है, यानी कि निषेधार्थक, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका आंसर, निषेधार्थ वाक्य है ये, ऑप्शन डी, तुम यह काम मत करो, रोका जा रहा है ना। अगला देखिए, बीती विश्वरी जागरी अंबर पनघट में डूबो रही तारा घट ऊषा नगरी, पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो पंक्तियों का थोड़ा बहुत मतलब भी आपको जानना जरूरी है, तब जाके आप अलंकार को यहाँ पे पकड़ पाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो बीती विश्वरी जागरी अंबर पनघट में डूबो रही तारा घट ऊषा नागरी, यानी कि जो प्रातःकाल हो रहा है, प्रातःकाल का सुंदर वर्णन किया जा रहा है। सुंदर वर्णन का मतलब हो जाता है रूपक अलंकार, यानी कि ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा इसमें। किस कमिश्नर के शासनकाल में कुमाऊं वाटर रूल्स लागू हुए थे? तो देखिए फिर से ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल का क्वेश्चन आ गया, मैं आपको बोल रहा हूँ अभी भी जिन लोगों ने नहीं देखा तो वो लोग जरूर देख लें। यूट्यूब पे ही कोर्स दिया था मैंने, ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल ग्यारह भाग दिए थे जिसमें हमने संपूर्ण प्रशासनिक इतिहास देखा था ब्रिटिश कुमाऊं क्षेत्र का, ठीक है। तो कुमाऊं वाटर रूल से सबसे पहले पारित किए थे ब्रिटिशर्स ने उन्नीस सौ सत्रह में, नाइनटीन सेवनटीन में। अब सेवनटीन में लगाइए कौन था, तो उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ चौबीस तक जो कुमाऊं कमिश्नर था दोस्तों वो था पर्सी विंडम, यानी कि ऑप्शन सी सही आंसर इसका, ठीक है, पर्सी विंडम। इसके बाद देखिए कुमाऊं वाटर रूल्स में संशोधन हुआ उन्नीस सौ तीस में, ठीक है, ये भी याद रखें। पर्सी विंडम के टाइम पे देखिए कुमाऊं वाटर रूल्स लागू हुए, वन आंदोलन हुए, कुली बेघर आंदोलन का अंत हुआ, ठीक है, इसके साथ साथ कुली एजेंसी की समाप्ति हुई। इसके टाइम पे बहुत सी ऐसी महत्वपूर्ण घटनाएं घटी, तो आपको एक बार देखना चाहिए उत्तराखंड में जो ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल था उस कोर्स को देखिए।
पत्र लेखन का प्रारंभिक तत्व क्या है? तो पत्र लेखन का प्रारंभिक या मूल तत्व क्या है ये बताना आपने, ठीक है। मूल तत्व, तो किसी भी पत्र लेखन का जो मूल तत्व होता है दोस्तों लेटर राइटिंग का, आपके पास एक उद्देश्य होना चाहिए, एम होना चाहिए कि वाई मैं क्यों लिख रहा हूँ, पत्र किसके लिए लिख रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ऑप्शन है उद्देश्य। और साथ ही देखिए पत्र लेखन का जो अनिवार्य तत्व होता है वो क्या होता है, संक्षिप्तता, यानी कि आपका जो पत्र होना चाहिए संक्षिप्त भाषा में होना चाहिए, बहुत अच्छी कीवर्ड्स में होना चाहिए, ताकि अगले आदमी पर जो उसको पढ़ेगा उस पर अच्छा एक इम्पैक्ट पड़ सके। ओके, तो पत्र लेखन का प्रारंभिक तत्व या मूल तत्व उद्देश्य, और पत्र लेखन का अनिवार्य तत्व हो जाता है संक्षिप्तता। बढ़ते अगले क्वेश्चन की तरफ। नीरू सीरू कार्यक्रम का संबंध किससे है? तो नीरू सीरू कार्यक्रम ये रिलेट करता है दोस्तों जल संरक्षण से, ठीक है। तो वाटर कंजर्वेशन से रिलेटेड कार्यक्रम है नीरू सीरू कार्यक्रम। निम्नलिखित में से सकर्मक क्रिया है। तो देखिए सकर्मक क्रिया क्या होती है, अकर्मक क्रिया क्या होती है, ये मैं यूट्यूब पे एक डिस्क्रिप्टिव सेशन दे चुका हूँ आपको, ठीक है। कैसे आपने पहचान करनी है इस प्रकार के वाक्यों की, हिंदी की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा वो सेशन, देखेंगे तो। तो सकर्मक क्रिया है यहाँ पे राम कार चलाता है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, देखिए कर्ता भी और कर्म भी दिख रहा है हमको, ठीक है। तो राम क्या है, कार चला रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो हो जाएगा सकर्मक क्रिया है ये। नेक्स्ट देखिए छायावाद का विष्णु किसे कहा जाता है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, छायावाद का विष्णु। तो देखिए छायावाद के चार स्तंभ तो मैं आपको बता चुका था। छायावाद के चार स्तंभ कौन कौन है, एक तो है निराला जी, दूसरे हो गए हमारे पंत जी, तीसरे हो गए जयशंकर प्रसाद जी और चौथी हो गई महादेवी वर्मा जी, ठीक है। ये चार लोगों को दोस्तों छायावाद के चार प्रमुख स्तंभ कहा जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे छायावाद के विष्णु में पूछा जा रहा है, तो ये बोला जाता है दोस्तों नो डाउट हमारे राज्य के जो महान कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत जी, उनको छायावाद का विष्णु कहा जाता है, ठीक है। पंत जी का जन्म कब हुआ था, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो पंत जी का जन्म 1900 में हुआ था और कहाँ पे हुआ था, कौसानी नामक प्लेस में हुआ था। पंत जी के बचपन का नाम क्या था, गुसाई पंत था, ठीक है। बाद में कॉलेज में गए तो इनको कॉलेज की हवा लगी, इन्होंने फिर नाम चेंज कर लिया अपना। निम्न में से किस कवि को महापंडित कहा जाता है? तो बताइए इनमें से कौन से कवि हैं जिनको महापंडित कहा जाता है? तो ये हैं दोस्तों राहुल सांकृत्यायन, ठीक है। देखिए राहुल सांकृत्यायन की जितनी भी रचनाएं हैं दोस्तों वो ज़्यादातर किस पे, ट्रैवलिंग पे हैं, ठीक है। जो इनकी यात्राएं रही, इन्होंने जीवन भर यात्राएं की और उन्हीं उन्हीं पर पुस्तकें लिखी, ठीक है। जैसे मेरी एशिया यात्रा है, लद्दाख वाली यात्रा है, बहुत से ऐसे ऐसी यात्राएं, कुमाऊं गढ़वाल हिमालय पर बहुत सी रचनाएं ऐसी हैं इनकी। राहुल सांकृत्यायन को देखिए इसलिए घुमक्कड़ कवि भी कहा जाता है इसलिए, ठीक है। अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा। इसके साथ साथ राहुल सांकृत्यायन का एक एग्जाम में मेरे को याद आ रहा है कि इनका मूल नाम पूछ लिया गया था, बचपन का नाम। तो इनके बचपन का या मूल नाम है केदार पांडे, ये भी आपको याद रखना होगा, केदार पांडे, ठीक है। तो महापंडित भी इन्हीं को बोला जाता है। निम्न में से दीर्घ स्वर नहीं है, तो यहाँ पे दीर्घ स्वर नहीं है ये बताना है आपने, ठीक है। कौन सा दीर्घ नहीं है, दीर्घ क्या होता है, लघु स्वर क्या होता है, वर्णमाला में हम कर चुके हैं। सभी सेशन हिंदी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्टिव सेशन भी, ठीक है। स्वर की बात करूँ तो बस स्वर के कितने प्रकार होते हैं, तो स्वर के तीन प्रकार होते हैं दोस्तों। एक होता है ह्रस्व स्वर, दूसरा होता है दीर्घ स्वर और तीसरा होता है प्लुत स्वर, ठीक है। प्लुत स्वर कहाँ पे यूज होता है, जैसे हम बोलते हैं ना ओम, तो इस शब्द में प्लुत स्वर का यूज होता है। ओ, ओ, आगे जो जाता है राम बोलते हैं जब हम लंबा, ठीक है, तो वहाँ पर प्लुत स्वर होते हैं। तो दीर्घ स्वर की पहचान होती है कि जिसमें मात्रा हो, एक हिसाब से देखा जाए, सिंपल इसको पहचानने की ट्रिक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे किस में आपका नहीं है, तो ये ऑप्शन डी हो जाएगा। री जो होता है दोस्तों ये दीर्घ स्वर नहीं है, ठीक है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। बाकी देखिए आ, ई, आई ये सभी क्या है, दीर्घ स्वर हैं, ठीक है। री जबकि ह्रस्व में रखा जाता है। नेक्स्ट देखिए थोथा चना बाजे घना लोकोक्ति का अर्थ क्या है, तो थोथा चना बाजे घना इस लोकोक्ति का अर्थ हो जाता है दोस्तों ऑप्शन सी, जो गुणहीन व्यक्ति होता है वही अधिक आडंबर करता है। यानी कि सिंपली जो आज की डेट में चल रहा है पूरा समाज इसी पे जी रहा है, देखा जाए तो थोथा चना बाजे घना। आज बेशक लोगों के पास कुछ नहीं है, बट वो अपने स्टैंडर्ड को मेंटेन करने के लिए एक झूठा आडंबर ओढ़े हुए हैं अपने पूरे सोसाइटी में, अपनी फैमिली में, अपने जीवन में, ठीक है। तो ऐसा कभी नहीं करना है, थोथा चना बाजे घना। तो गुणहीन व्यक्ति जो होता है, बिल्कुल जिसको कोई तमीज़ नहीं है, वही व्यक्ति ज़्यादा ढोंग करेगा, आडंबर करेगा, अपने को अच्छा जताना चाहेगा सोसाइटी में। तो ये चीज़ें छोड़नी है दोस्तों। एक सफल आदमी की पहचान ये है दोस्तों कि वो ग्राउंड लेवल पे होना चाहिए हमेशा, ठीक है। उसको अपने अपनी जो जितने भी हमारे जो अंदर का पोटेंशियल है उसको कंट्रोल होना चाहिए, और साथ ही जो अपना अहम है उसको अंदर तक ही रखना चाहिए, ठीक है। कभी भी प्राउड अपने को दिखाना नहीं है। तो थोथा चना बाजे घना वाली फिलोसफी कभी अपने जीवन में नहीं लानी है दोस्तों, ठीक है। गुणवान व्यक्ति कभी भी आडंबर नहीं करेगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। अगला है देखिए विशिष्ट द्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है, तो विशिष्ट द्वैतवाद, देखिए विशिष्ट द्वैतवाद, द्वैता द्वैतवाद, जितने भी वाद हुए इनको याद कीजिएगा आप अच्छे से, यहाँ से क्वेश्चन निकल के आएगा तो फिर कंफ्यूज रहेंगे। तो विशिष्ट द्वैतवाद की मैं बात करूँ दोस्तों, इसके प्रवर्तक थे रामानुजाचार्य, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है रामानुजाचार्य, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। असत्य कथन का चयन कीजिए, ठीक है, इनमें से एक कथन असत्य है, बताइए कौन सा हो जाएगा। तो देखिए एपीकल्चर मधुमक्खी पालन बिल्कुल सही है भाई, सेरीकल्चर रेशम कीट का अध्ययन ये भी सही है, एंटोमोलॉजी पक्षियों का अध्ययन ये बिल्कुल गलत है दोस्तों, ठीक है। तो इसमें असत्य कथन हो गया ऑप्शन सी, ठीक है। पक्षियों का जो अध्ययन होता है दोस्तों इसको बोलते हैं आर्कियोलॉजी, ठीक है, क्या बोलते हैं, आर्कियोलॉजी। तो ऑप्शन सी में एंटोमोलॉजी दिया जो कि गलत है। भारत में कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ पे होता है, तो कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है दोस्तों, no doubt it's Karnataka, option C सही आंसर है। शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, तो दिए गए में आपने शुद्ध शब्द बताना है, कौन सा एकदम शुद्ध है यहाँ पे।
तो राइट आंसर हो जाएगा इसका। देखिए कनिष्ठ गलत है, कृत्य गलत है, अनाधिकार गलत है, बीमारी सही है, इसमें ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। ये कनिष्ठ होता है, कृत्य होता है, अनाधिकार होगा यहाँ पे, ठीक है, अनाधिकार, अनधिकार, ठीक है, अनाधिकार, ठीक है, ये थोड़ा डाउटफुल है, एक बार चेक कीजिएगा इसको, लेकिन बीमारी तो इसमें बिल्कुल शुद्ध है, ठीक है, अनाधिकार में थोड़ा डाउट है मेरे को, एक बार देख लीजिएगा इसको। प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो शब्द भेद हम पढ़ चुके हैं, हाल में ही मैंने आपको करवाया था शब्द भेद, ठीक है, उपवाक्य भी करवा दिया और कल मैंने पदबंध भी करवा दिया आपको, सभी महत्वपूर्ण टॉपिक दे दिए हैं, कैसे पहचान करनी है। तो देखिए प्रयोग के आधार पर जो शब्द के भेद होते हैं, प्रकार होते हैं दोस्तों, वो हो जाते हैं दो, ठीक है, प्रयोग के आधार पर। एक तो हो गया क्या, रचना के आधार पर, और दूसरा अर्थ के आधार पर, ठीक है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, दो प्रकार के होते हैं। भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद का गठन कब किया गया था? ठीक है, तो भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद, इसका गठन हुआ 1972 में। ऑप्शन ए सही आंसर है 1972। 72 से अब मेरे को याद आ रहा है दोस्तों एक महत्वपूर्ण यहाँ पे देखिए, भारत में वन्य जीव संरक्षण अधिनियम भी आया था ना इसी टाइम पे, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 का ही तो है ना, तो इसी टाइम भारतीय ऐतिहासिक अनुसंधान परिषद का भी गठन हुआ। चलिए बढ़ते हैं आगे। शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार कब बना दिया गया था? तो किस वर्ष शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार बनाया गया है, ठीक है, और साथ ही बताइएगा किस संविधान संशोधन से ये हुआ था, ये आप कमेंट करेंगे, जितने भी क्वेश्चन पूछ रहे हैं उनका कमेंट जरूर कीजिएगा। तो ये हुआ था दोस्तों, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, 2002 में हुआ था ये, ऑप्शन बी सही है। सिलिकॉन सिटी किस राज्य में स्थित है? तो आपको पहले सिलिकॉन सिटी किसको कहा जाता है ये भी तो पता होना चाहिए, ठीक है, तो तभी आंसर कर पाएंगे। सिलिकॉन सिटी बोला जाता है बंगलुरु को, बंगलुरु को, ठीक है। आप बताइए बंगलुरु कहाँ पे है? तो ये कर्नाटक में, ऑप्शन बी, ठीक है। सिलिकॉन सिटी इसलिए बोलते हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक्स जितने भी आज की डेट में जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं, लाइक लैपटॉप हो गया हमारा, पीसी हो गया, इसके साथ साथ हमारे स्मार्टफोन हो गए, हमारे माइक्रो प्रोसेसर हो गए, जो भी हमारे पीसीबी वगैरह बनती है, तो इसके ज़्यादा जो कारखाने हैं और जितने भी वहाँ पे हमारे बोल सकते हैं इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, वो बंगलुरु में स्थित है, इसलिए बेंगलुरु को सिलिकॉन सिटी भी कहा जाता है इंडिया की। और भी बहुत से नाम हैं बंगलुरु के। देखिए यहाँ पे साइलेंट वैली भी पूछा जाता है, साइलेंट वैली केरला में है, ओके। भारत राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान की स्थापना कब की गई? अच्छा क्वेश्चन है। देखिए राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान, तो यहाँ पे बात हो रही है नीति की, national institution for transforming India, NITI Aayog की बात हो रही है। देखिए पूरा हिंदी में दे दिया, अब बहुत से लोग जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं उनको कन्फ्यूजन हो जाएगा इसमें। तो राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी, 1 जनवरी 2015 से आया ना अस्तित्व में नीति आयोग, योजना आयोग को समाप्त करके नीति आयोग को लाया गया था।
भारत में प्रथम डाक टिकट कहाँ जारी किया गया था? वेरी गुड क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए भारत में पहला डाक टिकट जारी हुआ था दोस्तों कराची में, ऑप्शन बी, क्योंकि उसमें पाकिस्तान भी तो हमारा हिस्सा होगा ना, कराची में हुआ था। और पहला डाक टिकट अट्ठारह सौ चौवन में जारी हुआ था और उसमें भारत का तत्कालीन गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड डलहौजी। कौन था? डलहौजी, ठीक है, याद रखिएगा। मंगलेश डबराल का संबंध किस जनपद से है? तो मंगलेश डबराल बहुत बार बता चुका हूँ, बहुत बार पढ़ चुके हैं दोस्तों ये हम, ठीक है, टेस्ट सीरीज में मंगलेश डबराल रिलेट करते हैं दोस्तों ऑप्शन सी टिहरी गढ़वाल से, ठीक है। तो टिहरी के, टिहरी के निवासी हैं। तो चलिए बताइए मंगलेश डबराल का जन्म कब हुआ था, कमेंट करिएगा। उत्तराखंड आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे बात हो रही है उत्तराखंड आयुर्वेदिक विश्वविद्यालय, इसकी लोकेशन है दोस्तों देहरादून में, ऑप्शन ए सही आंसर है देहरादून। राज्य की कुल जनसंख्या में कृषि से जुड़े लोगों का प्रतिशत कितना है? तो टोटल पॉपुलेशन में से कितने प्रतिशत लोग कृषि से जुड़े हुए हैं दोस्तों राज्य में, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। और इसका सही आंसर है ऑप्शन बी बारह दशमलव आठ प्रतिशत, लगभग तेरह प्रतिशत लोग हैं जो कृषि में जुड़े हुए हैं। एक्यूरेट बारह दशमलव आठ है और तेरह के अराउंड भी आता है एग्जाम में, तो फिर आप सही कर लेंगे, ठीक है। अगर अदर जो ऑप्शन हैं वो ऊपर नीचे हैं ज़्यादा ही। पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना कब हुई थी? तो उत्तराखंड में पर्वतीय राज्य परिषद ये स्थापित हुआ था 1967 में, उन्नीस सौ सड़सठ में। कहाँ पे स्थापना हुई इसकी? रामनगर में, और दयाकृष्ण पांडे की अध्यक्षता में, ओके, 1967 में। बाद में इसको अपडेट भी किया गया था, फिर ये भी बताया था मैंने आपको टेस्ट सीरीज में। बगोली डैम परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो उत्तराखंड जी के वन लाइनर में सभी क्वेश्चन मिलेंगे आपको, तभी मैंने बोला था कि ई बुक ले लो आप एग्जाम से पहले ले लो, पार्ट वन और पार्ट टू जो हमारी उत्तराखंड जी के वन लाइनर ई बुक हैं। तो बगोली डैम है दोस्तों पिंडर नदी पे, ऑप्शन बी सही आंसर है पिंडर। उत्तराखंड राज्य में भद्रकाली शक्तिपीठ किस जनपद में स्थित है? तो भद्रकाली शक्तिपीठ इसकी लोकेशन है बागेश्वर जनपद में, ऑप्शन सी सही आंसर है बागेश्वर। वर्तमान समय में जनसंचार का सबसे लोकप्रिय माध्यम कौन सा है? तो देखिए पूरा डिस्क्रिप्टिव सेशन दिया था मैंने जनसंचार का आपको, आधुनिक जनसंचार के माध्यम, जिसमें हमने देखा print media, electronic media and social media. तो वहाँ पे मैंने बताया था आपको वर्तमान समय में जनसंचार का सबसे लोकप्रिय जो पॉपुलर हमारा माध्यम है वो है सोशल मीडिया, ठीक है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा सोशल मीडिया। चलिए बढ़ते हैं आगे। सेनापति नीलू कठायत किसके शासनकाल से संबंधित है? तो अगर आपने हमारा कोर्स देखा है अनअकैडमी पर चंद वंश का इतिहास, तो वहाँ पे नीलू कठायत का पूरा वर्णन किया है मैंने। नीलू कठायत कौन था, किसके उसमें सेनापति था, इसके साथ क्या ट्रेजेडी होती है, ठीक है, इससे संबंधित सभी बातें थी। तो ये था दोस्तों गरुड़ ज्ञानचंद के टाइम पे, ज्ञानचंद, ऑप्शन ए सही आंसर है गरुड़ ज्ञानचंद।
डुंगातोली चमोली वन आंदोलन किस वृक्ष की कटाई के विरुद्ध शुरू हुआ था? तो डुंगातोली वन आंदोलन बहुत फेमस है ये भी। और डुंगातोली जो वन आंदोलन हुआ था दोस्तों, ये स्पेशली जो पर्वतीय क्षेत्रों में सोना कहा जाता है, गोल्ड, ठीक है, सोना किसको कहा जाता है? बांज वृक्ष को। तो बांज वृक्ष की कटाई के विरोध में था। ऑप्शन बी सही आंसर इसका, बांज। अल्मोड़ा से हस्तलिखित सुधाकर नाम से साहित्यिक मासिक पत्रिका के संपादक कौन थे? तो ये मैं आपको बता चुका हूँ, उत्तराखंड के प्रमुख साहित्यकार में मैंने आपको बताया था कि इनमें से कौन व्यक्ति थे वो जिन्होंने अपने हाथ से हैंड राइटेड क्या किया था, हैंड रिटन एक मासिक पत्रिका निकाल दी थी जिसका नाम था सुधाकर, और ये थे इलाचंद्र जोशी। ऑप्शन बी इलाचंद्र जोशी। मैंने उत्तराखंड के महान साहित्यकार में इनका वीडियो दिया है दोस्तों। इनकी रचनाएं हैं इलाचंद्र जोशी की, जैसे सन्यासी है, जहाज का पंछी है, ठीक है, घृणामयी है, बहुत सी इनकी रचनाएं एक बार देखना चाहिए आपको। कत्यूरी शासनकाल में सरभंग क्या था? तो बहुत अच्छा टर्म मिल गया। देखिए कत्यूरी शासनकाल जब चलता था उस समय सरभंग क्या था? चिकित्सक था, मंत्री, वकील, सेनापति। तो सरभंग का मतलब था कत्यूरी शासनकाल में चिकित्सक, डॉक्टर को बोला जाता था सरभंग। कुमाऊं का स्वर्ण काल भी कहा जाता है कत्यूरी शासन को, ठीक है। अगला देखिए, उत्तराखंड में पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो दिसंबर 2018 के करंट, 2019 के करंट अफेयर में आई थिंक मैंने बताया था आपको। देखिए उत्तराखंड में पांचवें वित्त आयोग का गठन हो गया और इसके अध्यक्ष बनाए गए हैं इंदु कुमार पांडे जी, ऑप्शन सी। और पहले कौन थे? आर के धर थे, ठीक है। अभी वर्तमान में इंदु कुमार पांडे हैं। नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग की स्थापना कब हुई थी? बात हो रही है निम की, तो निम की स्थापना बताइए कब हुई थी? And the right answer is option D, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग की स्थापना हुई थी चौदह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ, जो कि ऑप्शन में नहीं है, 1965 में हुई थी उत्तरकाशी में, ठीक है, उत्तरकाशी जनपद में है। अगला क्वेश्चन है देखिए, अमोघ भूति की मृत्यु के बाद किस वंश ने शासन किया था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो जब अमोघ भूति की मृत्यु हुई थी, देखिए बहुत कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था ना ये, इसकी जब मृत्यु हुई थी उसके बाद किस वंश का शासन आया था? तो ये थे दोस्तों शक, ऑप्शन सी सही आंसर है इसका, शक। पाताल गंगा किसकी सहायक नदी है? तो देखिए सहायक नदी से भी क्वेश्चन बनते हैं बहुत बार, ट्रिब्यूटरी जो रिवर्स हैं बहुत इनसे क्वेश्चन निकल के आते हैं, छोटे छोटे और डिफिकल्ट क्वेश्चन आते हैं काफ़ी। तो पाताल गंगा सहायक नदी है दोस्तों अलकनंदा की, ऑप्शन ए सही आंसर है इसका, अलकनंदा। उत्तराखंड की महिलाओं का एक आभूषण तिलहरी कहाँ पे पहना जाता है? तो देखिए उत्तराखंड के जो उत्तराखंड की जो लोक संस्कृति है इस पर पूरा मेरा वीडियो है, कोर्स है अनअकैडमी पर। देखिए अनअकैडमी पर मेरे सभी कोर्स फ्री हैं। काफ़ी लोग ये सोचते होंगे कि वहाँ पे पेड होगा, लाइव क्लासेज होती हैं वो पेड होती हैं, लेकिन मेरे सभी फ्री कोर्स हैं अनअकैडमी पे, ठीक है, कोई भी पैसा नहीं लगेगा वहाँ पे आपका, देखिएगा। और साथ ही यूट्यूब पे भी दिया है मैंने उत्तराखंड का ये आभूषण वाला चैप्टर। तो जो तिलहरी होता है उत्तराखंड में दोस्तों, ये महिलाएं गले में धारण करती हैं और खासकर इसको सुहाग का प्रतीक भी माना जाता है, ठीक है, सुहाग का तिलहरी को याद रखेंगे।
उत्तराखंड में निम्न में से किस ऋतु को स्थानीय भाषा में चौमासा कहा जाता है? तो बताइए अब उत्तराखंड में कौन सी ऋतु है जिसको चौमासा कहा जाता है? ह्यूंद कहा जाता है, रूड़ी कहा जाता है, बहुत से टर्म है उत्तराखंड में स्थानीय लैंग्वेज में। तो चौमासा स्पेशली यूज होता है दोस्तों वर्षा ऋतु के लिए, ठीक है। जो वर्षा ऋतु चलती है ना, तो उस समय इसको चौमासा या चातुर्मास भी कहा जाता है बहुत से प्लेसेस में। ग्रीष्म ऋतु को रूड़ी कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? रूड़ी या खरसाऊ। शीत ऋतु को ह्यूंद कहा जाता है, ह्यूंद, ठीक है। बसंत तो फिर बसंती है, यहाँ भी बसंती बोलते हैं, ठीक है। चैत की ऋतु बोलते हैं वैसे खासकर देखा जाए तो। अगला देखिए, सुमेलित नहीं है, इनमें से देखिए एक, एक युग में ऐसा है जो सुमेलित नहीं है। एक तरफ पीपल दिए हैं, दूसरी तरफ उनसे संबंधित उनके प्रोफेशन दिए हैं। तो देखते हैं कौन सा सुमेलित नहीं है। हर्षवंती बिष्ट पर्वतारोहण बिल्कुल सही है दोस्तों। जसपाल राणा निशानेबाजी बिल्कुल सही है, गोल्डन बॉय ऑफ उत्तराखंड कहा जाता है इनको। लक्ष्य सेन टेबल टेनिस बिल्कुल गलत है दोस्तों। हर्षिया थापा मुक्केबाजी बिल्कुल सही है, हर्षिया थापा को मुक्केबाजी का भीष्म पितामह कहा जाता है। लक्ष्य सेन का संबंध है दोस्तों बैडमिंटन से, ठीक है, और भारत के पहले प्लेयर हैं, ध्यान रखेंगे, जिन्होंने जूनियर बैडमिंटन वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती है जूनियर वर्ग में। ना केवल उत्तराखंड के, भारत के भी पहले स्पोर्ट्समैन हैं लक्ष्य सेन, ठीक है, जो कि बैडमिंटन खेलते हैं। शटलर हैं, शटलर भी बोलते हैं बैडमिंटन प्लेयर को, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो एक कथन इनमें से बताना है असत्य कौन सा है। तो देखिए, मंत्रिपरिषद की सदस्यों की संख्या पंद्रह प्रतिशत निश्चित की गई, बिल्कुल सही है। देखिए, भारत में विधानसभा हो या लोकसभा हो, टोटल सीटों के पंद्रह प्रतिशत पर ही क्या किया जाएगा, मिनिस्टर बनेंगे, यानी कि कैबिनेट मिनिस्टर या जो अन्य मिनिस्टर हैं वो बनाए जाएंगे। मंत्रिपरिषद जो कि टोटल नंबर्स की पंद्रह परसेंट होगी। यानी कि अगर मैं सिंपली आपको समझाऊं, जैसे उत्तराखंड की मैं बात करूँ तो उत्तराखंड में देखिए कितनी सीटें हैं विधानसभा में, सत्तर सीटें हैं। तो सत्तर का पंद्रह परसेंट कितना हो गया, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, यानी कि दस दशमलव पाँच, यानी कि ग्यारह या मैक्सिमम बारह। तो इतने मिनिस्टर हो सकते हैं यहाँ पे मुख्यमंत्री सहित, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो ये तो कथन बिल्कुल सही है। धन विधेयक केवल लोकसभा में पेश किया जाता है पहले, ये भी बिल्कुल सही है। प्राकलन समिति के सभी सदस्य लोकसभा से होते हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है दोस्तों। प्राकलन समिति में तीस सदस्य होते हैं जो कि लोकसभा से होते हैं सभी। तो इसका आंसर ये क्या पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा कथन असत्य है, तो कोई भी कथन कथन इसमें असत्य नहीं है, यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं हो जाएगा, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि तीनों कथन सत्य हैं। उत्तराखंड में नगर निगमों की संख्या कितनी है वर्तमान में? तो करंट अफेयर फॉलो करते हैं तो इसका राइट आंसर बता पाएंगे आप। तो उत्तराखंड में वर्तमान में नगर निगम है दोस्तों आठ, पहले छः थे, ठीक है, और हाल में ही ऋषिकेश और कोटद्वार ये दो नए नगर निगम बने, ठीक है, ऋषिकेश और कोटद्वार दो नए नगर निगम।
अगला देखिए, नोवाक जोकोविच किस खेल से संबंधित हैं? अच्छा क्वेश्चन है, बहुत चर्चा में रहते हैं नोवाक जोकोविच, आपको पता ही होगा। इनका संबंध है लॉन टेनिस, मतलब कि टेनिस के प्लेयर हैं, ठीक है। और नोवाक जोकोविच का संबंध है दोस्तों, ये सर्बिया के प्लेयर हैं, सर्बिया कंट्री से बिलोंग करते हैं। दूसरा नाम आप बहुत बार सुनते होंगे राफेल नडाल, ठीक है। तो राफेल नडाल का संबंध है स्पेन से, ठीक है। और एक नाम और बहुत फेमस है रोजर फेडरर, जिनका संबंध है स्विट्जरलैंड से, और ये सभी टेनिस प्लेयर हैं। देहरादून वन संग्रहालय की स्थापना कब हुई थी? तो देखिए देहरादून में जो फॉरेस्ट म्यूजियम है इसकी स्थापना का वर्ष बताना है आपने, तो इसकी स्थापना हुई थी 1906 में, ऑप्शन ए। नेपाल सरकार ने संगौली की संधि को कब स्वीकार किया था? तो संगौली संधि तो देखिए ब्रिटिशर्स और गोरखाओं के बीच में हो गई थी पहले, लेकिन उसको अडॉप्ट नहीं किया था नेपाल दरबार ने उसमें, ठीक है। फिर अंग्रेजों ने जैसे यहाँ से ज़्यादा आंख दिखाई और बोला कि आप अटैक करते हैं तुम्हारे राज्य में, उसको भी छीनते हैं हम, तो उसके बाद थोड़ा होश में आई थी उसमें नेपाल सरकार, और फिर फाइनली उन्होंने एक्सेप्ट किया था इसको 1816 में, ठीक है। क्योंकि युद्ध तो 1815 में ही खत्म हो गया था ना, और 15 में ही कुमाऊं जनपद का गठन हो गया था, गार्डनर आ गया था यहाँ पे, लेकिन संधि एक्सेप्ट नहीं की थी उस समय भी नेपाल वालों ने, 1816 में की थी उन्होंने, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अशोक के कालसी शिलालेख में किन राजाओं का नाम मिलता है? तो अशोक का जो कालसी शिलालेख है उनमें कौन से राजाओं का नाम मिलता है? तो ये है दोस्तों ऑप्शन बी यूनानी राजा, ठीक है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, यूनानी राजा, यूनानी या ग्रीक राजा बोल सकते हैं हम, एक ही बात है। कैद खाना शब्द में कौन सा प्रत्यय होगा? तो उपसर्ग प्रत्यय आप समझ गए होंगे, बहुत बार हमने डिस्कस कर लिया सामान्य हिंदी टेस्ट सीरीज में भी। देखिए जो शब्द के पैर पर प्रथम जुड़ते हैं वो कहलाते हैं उपसर्ग, शब्द के अंत में जुड़ते हैं और वो कहलाते हैं प्रत्यय। तो कैद खाना, कैद धन खाना, यानी कि खाना प्रत्यय जुड़ेगा इसमें, ऑप्शन भी हो जाएगा, ठीक है। स्टिंग ऑपरेशन एवं भ्रष्टाचार जैसे मुद्दों को सामने लाने वाली पत्रकारिता क्या कहलाती है? ठीक है, तो पत्रकारिता का बताना है प्रकार यहाँ पे आपको, हिंदी का क्वेश्चन है ये। तो मैंने आपको बताया था पत्रकारिता वाले लेसन में हाल में ही जो दिया था, स्टिंग ऑपरेशन और भ्रष्टाचार के मुद्दों को ओपन करने वाला जो जर्नलिज्म है दोस्तों, ये कहलाती है खोज परक पत्रकारिता, ठीक है। क्या कहलाती है? खोज परक पत्रकारिता। उसके बाद देखिए पीत पत्रकारिता क्या होती है? येलो जर्नलिज्म, जर्नलिज्म बोलते हैं इसको। पीत पत्रकारिता में दोस्तों पाठकों को लुभावने वाली खबरें होती हैं, यानी कि फेक खबरें होती हैं, खाली मसालेदार खबरें कि कैसे ऑडियंस को खींचे हम और टीआरपी बढ़ाएं। इसके बाद जो पेज थ्री पत्रकारिता है ये बेसिकली जुड़ी हुई होती है जो सेलिब्रिटी होते हैं, अमीर होते हैं, टीवी कलाकार होते हैं, बड़े लोग होते हैं, उनसे जुड़ी हुई जो पत्रकारिता है वो पेज थ्री पत्रकारिता कहलाती है। देख लीजिएगा एक बार टॉपिक वाला, ठीक है, पत्रकारिता वाला। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो दिए गए विकल्पों में सबसे कम पॉपुलेशन वाला स्टेट बताना है, and right answer is option B Sikkim.
सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है, तो इनमें से कौन सी सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है दोस्तों? देखिए चिदम्बरा है, स्वर्ण धूलि है, कला और बूढ़ा चांद है, सन्यासी नहीं है। सन्यासी जो रचना है दोस्तों ये इलाचंद्र जोशी की है, ठीक है। इलाचंद्र जोशी जिनको उत्तराखंड राज्य का मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार भी कहा जाता है। सरहिंद का युद्ध किससे संबंधित है? तो सरहिंद का युद्ध कौन लड़ा था इनमें से? तो दोस्तों ये लड़ा था हुमायूं, ठीक है। अपने खोए हुए साम्राज्य को पाने के लिए 1555 में इसने किया था सरहिंद या मच्छीवाड़ा का युद्ध, ठीक है, जिसमें इसको विजय प्राप्त हुई और फिर से दिल्ली सल्तनत में मुगल वंश आ गया। क्योंकि देखिए उससे पूर्व 1540 में क्या हुआ था, कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध हुआ था, जहाँ पे शेरशाह सूरी ने बुरी तरह परास्त किया था हुमायूं को और हुमायूं देश छोड़ के भाग गया था, ठीक है। उसने फिर अमरकोट में शरण ली, वहीं पे अकबर का जन्म होता है। फिर उसके बाद वापसी करता है क्योंकि शेरशाह सूरी मर जाते हैं पंद्रह सौ पैंतालीस में, ठीक है। 1545 में कालिंजर अभियान के दौरान तोप का गोला लगने से शेरशाह सूरी की मृत्यु हो जाती है, तो सूरी वंश कमजोर पड़ जाता है, इसका फायदा उठाता है हुमायूं, फिर वापसी करता है। तो 1555 में हुआ था सरहिंद का युद्ध, ठीक है, हुमायूं से संबंधित है। भारत की सर्वाधिक प्राचीन लिपि कौन सी है? तो सबसे प्राचीन लिपि बतानी है भारत की, तो ये है दोस्तों ब्राह्मी लिपि, ठीक है। और यहीं पे अगर क्वेश्चन ये बनता है कि भारत की सबसे सर्वाधिक प्राचीन भाषा, और सबसे प्राचीन भाषा है, ये बहुत गर्व की बात है सभी के लिए कि संस्कृत, ठीक है। राष्ट्रीय जल विकास एजेंसी की स्थापना कब हुई थी? अच्छा क्वेश्चन है। तो जल विकास एजेंसी ये स्थापित हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ बयासी में, 1982। गरीब सवर्णों को आरक्षण देने का निर्णय किस आयोग की सिफारिश पर किया गया? तो देखिए अभी ई डब्ल्यू एस की बात हो रही है, यहाँ पे जो गरीब सवर्णों को आरक्षण देने वाली बात हो रही है, ठीक है। तो कौन सा आयोग था जिसने सिफारिश की इसकी? तो ये सिफारिश करने वाले आयोग का नाम था दोस्तों सिन्हा आयोग, ठीक है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, सिन्हा आयोग, ठीक है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा सिन्हा ही सही है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निजता का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत एक मौलिक अधिकार है? यानी कि निजता का अधिकार, यानी कि बात हो रही है राइट टू प्राइवेसी, यानी कि जो हमारी प्राइवेसी होती है ये भी एक हमारा मौलिक अधिकार है, ये किस आर्टिकल में डिफाइन होता है? And the right answer is option B, अनुच्छेद 21 में, ठीक है, ऑप्शन बी इसमें सही है, अनुच्छेद 21 बोलते हैं। किस शासक ने कृषि विभाग दीवान ए कोही की स्थापना की थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो सल्तनत काल में देखिए दीवान ए कोही नामक जो कृषि विभाग था इसकी स्थापना करने वाला शासक था मोहम्मद बिन तुगलक, ठीक है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक। देखिए तुगलक बहुत ही महत्वाकांक्षी राजा था और बहुत ज़्यादा विद्वान राजा भी था, दार्शनिक भी था, लेकिन इसके कुछ डिसीजन ऐसे थे जिसके कारण ये बहुत बदनाम हो गया, ठीक है। इसके रक्त पिपासु बोला गया, पागल बादशाह बोला गया। पहला डिसीजन था कि इसने कैपिटल चेंज करने का डिसीजन लिया दिल्ली से दौलताबाद, खाली उसमें बेवजह खर्चा करवाया।
और इसने ऐसे टाइम पे भारत में, उत्तरी भारत में टैक्स बढ़ाया था जब दोआब क्षेत्र में भयंकर अकाल पड़ा था, जिससे बहुत ही जनता क्रुद्ध हो गई। तीसरा डिसीजन था कि जब इसने तांबे के सिक्के ढलवाए तो लोगों ने क्या करा, घर में टकसाल खोल ली, खुद ही ढालने लगे लोग। तो ऐसे डिसीजन थे जिससे इसकी इकोनॉमी बहुत चरमरा गई थी, इसलिए इसको सन की, पागल, अन्य तमाम नामों से जाना जाता है। लेकिन इसने एक अच्छा काम भी किया कि एक इसने पृथक कृषि विभाग दीवान ए कोही की स्थापना की थी। विदेशी यात्री डोमिंगो पामस किसके दरबार में आया था? तो देखिए डोमिंगो पामस ये आया था दोस्तों कृष्णदेव राय के दरबार में। ऑप्शन सी सही आंसर है, कृष्णदेव राय। केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? अच्छा क्वेश्चन है भी। तो केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान ये स्थित, ये इसकी लोकेशन है दोस्तों मैसूर में, ठीक है, ऑप्शन ए सही आंसर है, मैसूर में स्थित है ये। पूर्वी तट रेलवे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए अभी हाईकोर्ट क्लर्क वाले एग्जाम में आपका क्वेश्चन बना था आपका, ठीक है, उत्तर पूर्वी रेलवे का बना था आई थिंक, जो कि प्रयागराज में है, ठीक है, उत्तर मध्य रेलवे बना था आई थिंक, ठीक है, तो ये प्रयागराज में है दोस्तों। और वैसे अभी पूर्वी तट रेलवे की बात की जा रही है तो आपको थोड़ा कॉमन सेंस लगाना है, पूर्वी तट की बात हो रही है, ठीक है, यानी कि पूर्वी तट, पूरब में कौन है एकदम देखा जाए तो यहाँ पे देखिए बिलासपुर, जबलपुर बीच में आ जाता है मध्य प्रदेश में, मालेगांव भी नहीं हो रहा है, भुवनेश्वर कहीं ना कहीं पूर्वी तट पे आ रहा है, ठीक है, उड़ीसा, यानी कि भुवनेश्वर इसका सही आंसर है। तो थोड़ा कनेक्ट करने की कोशिश भी कीजिएगा एग्जाम में, तब जाके क्वेश्चन सही होते हैं। अगला देखिए श्री एम एन रॉय द्वारा जन योजना कर बनाई गई थी, ठीक है, तो एम एन रॉय के द्वारा बताना है आपने किस वर्ष में ये जन योजना बनाई गई थी, ठीक है। तो देखिए एम एन रॉय ने सबसे पहले जन योजना बनाई थी दोस्तों, राइट आंसर इसका ऑप्शन सी 1945 में, ठीक है। कब होगा ये, कर हो रहा है, ठीक है, कंफ्यूज ना करें, कब बनाई थी श्री एम एन रॉय द्वारा जन योजना कब बनाई गई थी, ठीक है, तो 1945 में बनाई गई थी जन योजना। राज्य के किस जनपद में मक्खन उत्सव बटर फेस्टिवल मनाया जाता है? तो देखिए बटर फेस्टिवल मनाया जाता है और इस बटर फेस्टिवल को लोकल लैंग्वेज में अढुंडी उत्सव भी कहा जाता है, अढुंडी उत्सव, ठीक है। ये पशु चारकों का एक फेमस फेस्टिवल है दोस्तों और ये दयारा बुग्याल उत्तरकाशी में सेलिब्रेट होता है, यानी कि ऑप्शन ही सही आंसर हो जाएगा उत्तरकाशी, ठीक है। मक्खन की होली खेली जाती है यहाँ पे, जो पशु चारक हैं ऊपर हाइट एरिया से जब पहुँचते हैं गाँव में तो लोग उनका आदर सत्कार करते हैं, मक्खन की मार होती है, बड़ा ही एक लोकप्रिय उत्सव है ये। प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स पुस्तक के लेखक कौन है? तो प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र के सिद्धांत, तो ये पुस्तक है दोस्तों, राइट आंसर इसका ऑप्शन सी मार्शल की, ठीक है, मार्शल की बुक है।
अगला देखिए 1926 में लोक सेवा आयोग का गठन किस आयोग की सिफारिश पर हुआ था? तो जो हमारा यूपीएससी है अभी, लोक सेवा आयोग, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, किस सिफारिश पे, किसका, किसकी सिफारिश पे हुआ था इसका गठन? 1926 में स्थापना इसकी, याद रख ले भी की पॉइंट है एक। यूपीएससी की स्थापना कभी 1926 में हुई और ये हुई थी दोस्तों, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो ये था दोस्तों ली आयोग, ऑप्शन सी सही आंसर इसका, ली आयोग, ठीक है। टिहरी गढ़वाल में निर्मित डोबरा चांठी पुल की लंबाई कुल कितनी है? ठीक है, तो देखिए मैंने करंट अफेयर में भी आपको बताया था, डोबरा चांठी पुल ये टिहरी पे बन रहा है दोस्तों, और इसके बनने से सौ किलोमीटर की डिस्टेंस कम होगी जो लोग घूम के आते हैं। दूसरी बात ये दूसरा देखिए उत्तराखंड का एक सिंगल लेन हैंगिंग, एक हिसाब से हैंगिंग ब्रिज होगा, ठीक है, सिंगल लेन ब्रिज होगा। और दूसरी बात इसकी जो लंबाई मैंने आपको बताई थी बहुत लंबा है ये, 440 मीटर इसकी लेंथ है टोटल, ऑप्शन ही सही आंसर है 440 मीटर, ठीक है। डोबरा चांठी पुल, क्वेश्चन सिंपली ये भी बन सकता है कि डोबरा चांठी पुल कहाँ पे बन रहा है या कहाँ पे बन गया है। वैसे बन गया है, अभी आवाज़ आई बस होने वाली है इस पर अब, ठीक है। निम्न में से कौन सा वेद कन्याओं के जन्म की निंदा करता है? तो देखिए कुछ ऐसे भी वेद हैं हमारे जीवन में जो ऐसे वे कन्याओं के जन्म की निंदा कर रहे हैं, ठीक है। तो आज देखिए यहाँ पे हम जो लिंग भेद को जिम्मेदार ठहराते हैं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी, ये तो प्राचीन काल से ही हो रहा है, ठीक है। तो वेदों में भी ऐसा लिखा गया है और ये वेद है दोस्तों जो ऐसा बोलते हैं, अथर्व वेद है ये, ऑप्शन सी। आसियान की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, आसियान बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में दोस्तों, ठीक है, आसियान तो इसकी स्थापना हुई थी, राइट आंसर इसका ऑप्शन बी 1967 में, उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। ऐसे देखिए सार्क है दक्षेस, तो आप बताइए मेरे को सार्क की स्थापना कब हुई थी? ठीक है, South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना के समय कुमाऊं कमिश्नर कौन था? बहुत अच्छा क्वेश्चन है भी। तो देखिए ब्रिटिश कुमाऊं गढ़वाल कोर्स अगर आपने देखा है तो आपको पता ही होगा कि कब कुमाऊं में वन विभाग की स्थापना हुई और कब गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना हुई, ठीक है। तो दोनों वर्ष कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, कुमाऊं में कब हुई थी और गढ़वाल में वन विभाग की स्थापना कब हुई थी। और उसमें जो तत्कालीन कमिश्नर था वो था हेनरी रैमजे, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है, ठीक है। और टिहरी रियासत की बात करें तो वो अलग था, टिहरी रियासत में वन विभाग स्थापित हुआ था अठारह सौ पिचासी में, ठीक है, 1885 में। लेकिन यहाँ पे पहले हो गया था, वो वर्ष आप बताएंगे क्योंकि अगर आपने कोर्स देखा तो कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें। लास्ट क्वेश्चन है देखिए इस मॉडल पेपर का, राज्य के किस जनपद में सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि है?
तो कौन सा जनपद है उत्तराखंड राज्य का जहाँ पे सबसे ज़्यादा कृषि हेतु उपयुक्त भूमि है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए उधम सिंह नगर, ठीक है दोस्तों, उधम सिंह नगर, ठीक है। कृषि जो कृषि क्रियाकलाप है ना दोस्तों, उसमें उधम सिंह नगर टॉप जनपद है देखा जाए तो, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे जो सर्वाधिक भूमि है, तराई की भूमि है, बहुत अच्छी उर्वर भूमि है कृषि के लिहाज से, तो ऑप्शन इसका सही आंसर है। तो दोस्तों ये था UttarakhandGroupCmodelpaper 18। ईमानदारी से बताइए कितना स्कोर किया आपने। अगर आपने 60 प्लस स्कोर किया है तो इट मीन्स आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है, आप सिलेक्शन के बहुत क्लोज हैं, ठीक है। अगर 60 से कम स्कोर हुआ है तो दोस्तों फिर थोड़ा देखिए ऐसे नहीं चल पाएगा काम, ठीक है। 60 प्लस का स्कोर पेपर में ज़रूरी था, इतना आपने किया है तो बहुत अच्छा है, ठीक है। बाकी जितने भी क्वेश्चन पूछे हैं उनका कमेंट कीजिएगा, और अगर किसी क्वेश्चन में डाउट क्वेरी हो तो वो भी कमेंट कीजिएगा, ताकि गलत लगे या कोई डाउट हो तो मैं नेक्स्ट उसके लिए आपके लिए वीडियो में करेक्शन कर दूँ, ठीक है। So thank you for watching guys. अच्छे से अपनी स्टडी करें, अपना ध्यान रखें। देखिए अभी पेपर होने वाला है, पेपर को पेपर की तरह लें, उसको लड़ाई या जंग ना समझे, अपनी ज़िंदगी की अंतिम लड़ाई ना समझे। बहुत से लोग ऐसे भी मैसेज करते कि ये पेपर मेरे लिए सब कुछ है, ऐसा है। देखिए अगर आपकी ज़िंदगी में इतना महत्वपूर्ण है पेपर तो आपने उतनी मेहनत भी की होगी इसके लिए, और पेपर निकल भी जाएगा, ठीक है। आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, बहुत बड़ा पेपर नहीं है और बहुत ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होगी जो लोग अच्छी तैयारी में काफ़ी लंबे समय से, ठीक है। तो सबको ऑल द बेस्ट है, जल्दी मिलता हूँ, अपना ध्यान रखें, अच्छे से स्टडी करें। जय हिंद, जय उत्तराखंड।